उजेश प्रजापती पर अफियार सुसुराल में बवाल मारपीट करने का लगा है आरोब मकान के गेट पर कार से चक्कर मारने का रोब पत्नी को कार से कुछ चलने के प्रयास का रोब पत्नी और सुसुराल वालों से मारपीट का रोब मोगे पर पहुची पुलिस से भी भीड़े पूरो विधायक पुलिस से पूरो विधायक का शांती भंग में किया चलान पत्नी शालनी की तहरीर पर अफ़यार दर्ज की गई मामले के जाथ पर जूटी पीजियाई पुलिस पूरा मामला लगनोपूर विधायक पत्नी पर पत्णी ने दर्ज करा है। अफ़ायर दर्ज की गई मामले की जात में जूटी पीजी आई पुलिस पूर्वधायक पर पत्नी ने दर्ज कराया अफ़ायर दन्दवारी बांदा के पूर्वधायक प्रजेश प्रजापती पर दर्ज हुआ फ़ायर सुस्राल में बवाल मार पीट करने का लगा है आरोग मकान के गेट पर गार से टकर मारने का रोग समधातराज नरायनस कबर प्रधिक जानकारी के लिए हमारे साथ जुड़ चुके हैं पूरविधायक पत्नी ने दर्ज कराया अफ़यार तिंद्वारी बान्दा के पूरविधायक प्रजेश प्रजापती पर अफ़यार सुस्राल में बवाल मार पीट करने का लगा रोग मारे सायोगी राज़ुनाड इस खबर प्रधिक जानकारी के लिए हमारे साथ जुड़ पूरविधायक पत्नी ने अफ़यार दर्ज करवाया है क्या कुछ पूरा मामला है जी तचला मैं आपको बता दूँ पूर विधायक ब्रजेश प्रजापती 2017 में बान्दा की तिन्वारी विधान सभा से भाजपा के टिकट पर विधायक हुए थे ब्रजेश प्रजापती इनने 2022 में स्वामी प्रजाद मौर्या के साथ भाजपा छोड़ी थी और सपा के टिकट पर 2022 का विधान सभा चुनाओ ये लड़े थे और जो है वो ये भाजपा प्रजेश प्रजापती पर प्रजेश प्रजापती पर ये आरोप हैं कि ये अपनी पत्नी को लगातार प्रजेश प्रजापती चैणक कल रात में उनके पहुंसते हैं इसके बाद प्रजेश प्रजापती पछाने उनको ले जाया गया था उनको प्रतारिश करते हैं और उनके बच्चों के साथ भी मारबीट करते हैं आपका बहुत बहुत शुक्रिया और वे फिर जब जब अबाद बिज लग्टना